हेलो गाइद नवस्कायर वेलकम टू आनलाइं ग्यान बायानन तो साथ यो उत्राकन सामाने ग्यान प्रैक्टिस सेट एक और आपके समग में आज परस्तूत करूँगा साथ यो प्रैक्टिस सेट में उत्राकन सामाने ग्यान जो होगा UK तिरपलसी UK PSC exam oriented होगा तो आप लोगों के लिए बेहदी आवश्यक और important सवाल होंगे इसमें जो कि आपके आगामी परिक्षाओं में हो सकते हैं इन में से कोई न कोई परस्त ने तो जरूर देखें और अपने आप खुद से solve करने का परियास करिएगा चलिए शुरू करते हैं आज की महत्त्रपुण AMCQ स्रीज को इससे पहले के पार देदे आपको देखने हैं तो इसी वीडियो के discussion box में लिंक है पहला सवाल नचिकेता ताल किस जिले में इस्तित है तो नचिकेता ताल है सात्यों इन में से जो सही उत्तर है आप लोग ही नचिकेता जूञत से सही उत्तर है अगला अलकनदानदादी का उद्गम इस टाल कहां से उत्गमीत होती है यह बताना आपको इसमेंसे जो क्रॉक्ततर है साथ करहा है होगता पर है निमन हमेंसे कौन नदी सर्यू झालि की सायक नदी नहीं है तो इनमेंसे आपको बताना है क्यों नदी सर्यू नदी है हमारे मावे उसकी सायक नदी नहीं गोमती नजी जो है गोमती और सर्यू नदी का संगम होता है हमारा बागेश्वर जनपद में पनार में तो पनार नदी और पनार गाड और सर्यू नदी का संगम होता है पूर्वी राम गंगा भी सर्यू नदी से मिलते है रामेश्वर बाजिष्वर जन्पद आपको बताईं गंगा को राष्टी कब गोशित कि आ गया है तो गंगा को राष्टी नदी कब गोशित किया था हमारे पूरे भारत देश ने हमारी वहां से तो गोमुक से बैती है गंगा भागी रहती नेदी तो देव परिया कि बाग गंगा नदी के नाम से जाने जाती है तो गंगा नेदी को राष्टी महतुदिया राष्टी नेदी गोशित किया सन दोहजार आठ में इसका सहे उत्र हो गया अगला सवाल कार्वेड तथा राजाजी राष्टी उद्यान में वन्नी जूई परबंदन है तू किस पैमानी पर हवाई चाया चेत्र लेना ठीक है पहले प्रशन को समझना चाहिए हमें फिर हमें इसके अमसिकुद पर जाना चाहिए उत्तरूपर ज उनका परबंदन हो उनको अच्छा वहां पर इंवर्मेंट मिन सके तो इनके वहां पर यानि वन्नी जूई परबंदन के लिए कितने पैमाने पर हमें हवाई चित्र लेना ठीक है साथ हवाई चित्र का मतलब है कि हवाई चित्र हम जाद से जादा यदि लेंगे तो हमें प की पावानी पर हमां हवाई से देने चाहिए निम्न मैं से कौन टाइगर रिजर्व है टाइगर रिजर्व सात्यों है मारा कारबेट राष्टी उद्यान 1936 मजो हैली नेशनल पार्क के नाम से बना 1947 के बाद यानि आजादी के बाद इसे जाना गया के नाम से महां परकती प्रेमी कार्बेट की नाम पे इनका नाम 1937 वार्थी वा निय जीव सहस्थान इस्थित्त ही निम्न मैं 안से काव तरकासी जनपद में इस्तित है तो इस में से आपका क्रेक्ट उतर हो गया साथ यह दयारब उग्याल वेदनी उद्र प्रियाग में है हस्त सिल्प सामागरी मोष्टा बनाया जाता है तो इन आप सुन में से आपका पर्थम राष्टी पार्क का नाम बताए तो हमने अभी पर्थम राष्टी पारक अ चिपको अ अंदोलन में पहार इसतित है पिथहौरागर जनपद निम्न में से कौन राजी में पसु चारा उप्लब्द करानी वाला विरिक्षी है वह सबसे ज्यादा है पसु चारा चारा साथ यह हमारा बाज 2019 की जनगाणा के अनुसार उत्राखन में सहरी जन्सेक का पर्तिसत कितना है इक्यार की सैंसेस के अकॉर्डिंग जनगरना के अकॉर्डिंग उत्राखन के कितने लोग कितनी जनसें क्या सहरी शेत्रू में रहती है तो इन आप्सिन में से हम सही उत्तर पे जाए तो 119 का सी हमारा क्रेक्टर आंसर बनता है 121 उत्तराखंड में जड़ी बूटो की प्राप्त होने वाली किसमें लगबगा की से हमें जड़ी बूटो के अधिक्ता है सातियों हमारा उत्तरा खंड यहां पर हमाल दल हैं वह बहुत से जड़ी बूटोने जोंसर जैसे बीमारीं के लिए बहुत लाब दायक एक है तो सब्सक्राइब का निगाई उनकी अध्यक्सता के रूप में जाना जाता है ब्रिक्षिमानों के नाम से जानते हम विश्वसर्दत सकलाना को 124 सवाल निम्न मैं से कौन वर्ल्ड हैरिटेज विश्वद्रोहर इस्तान है तो इन मैं से विश्वद्रोहर की सूची में है सात्यों राजाजी राष्ट वुद्यान नहीं है नंदा देवी वाइस्वर रिजर्ब को वर्ल्ड हैरिटेज यानि विश्वद्रोहर इस्ताल में युनिस्को ने जगह दी 1988 में तब आपको पता होने चाहिए नंदा देवी वाइस्वर रिजर्ब जो है वर्ल्ड हैरिटेज साइट यानि विश्वद्रोहर सूची में समल में कुल कुल कितने परतिसाद बाग्स एक हम राजी में कितने बनुं का परतिसाद है कुल छेटर का सही को दोर् wore Rock विजिवल के харाध के लिए हर जगह हर के लिए हर प्राणी के लिए यहाँ बहुत ही लाबदाएग है जब तक पूरा पेड साथ यो पूरी जो साका होती है हर चीद इसका बहुत ही लाबदाएग है उत्राखन का वर्दान इसलिए कहते हैं निमन मैंसे कौन एक फूलू की गाटी का नाम नहीं है साथ यो नंद कानन पुरा थार जाתखन जताते हैं उत्राखन का वर्दान के मद कहते हैं उसको जटा के रूप में नहीं धेसे हैं नंदा देभी राष्टी उद्यान को विश्व द्रोवर की सूची में सामिल किया था युनिस्को ने 1988 में पाड़ी राखो अंदुलन के सूत्रधार कौन थे तो पाड़ी राखो अंदुलन के सूत्रधार इसे आपको बताना थे वह थे सचिना नंद भारती थी और एक रेक् आफिस चेतर में ने कितने बड़ी मिलेगा तो five-point five-fave 55 ने बड़ी मिलेगा हमें पाड़ी चेत्रों का मिब्डा पिएज अगला है पर्वति चेत्र में सीड़नुमा खेति के लिए सेडियां अधिक से अधिक जितने पर्तिसद भूमी के डाल तक बनाया जाती है वह है त इतने परतिसत भूमी के डाल पर बनाय जाती है तो इन में से आपको बताना है कितने परतिसत तो इसका सही उतर साथ हो पंदर परतिसत निम्न में से कौन सी पसल राजी के तरही छेतर में अप्रेल महा में फूल जाने की आउस्ता में दिखती है तो अप्रेल महा में फूल जा का पर्मक योगदान जोह है वो कितला है तो आपको सही उत्तर बना है महिला कर्मकारूं का क्या एक सव सब्रकुझ का करने के लिए किस राजी ने अपने को जैराज किरत करनेवाला राजी जोह है अपने स्टेट को जैव राजी गोशित कर दिया वह अपना उत्राखंड राज एक सो उन्चालिसवा उत्राखंड में उगाई जाने वाली फसलों में सबसे महत्तोपुर्ण समु कौन सा है तो इन में से आपको बताना है उस फसल समु का नाम जो उत्राखंड में उमगाई ज वर्ल्ड रिकॉर्ड में गिनीज भूंग और वर्ल्ल रिकॉर्ड में उनको नाम धरज है वहें पॉंदा किसका था तो मिर्च का पॉंदा था 6.6 मिटर इसी वूच आई थी उत्राखंड में किरसी भूमी नापने का यंonne तरता है तो उत्राखंड ुट्राखंड जो किरस योगी भूमी है उत्राखंड में जो एक नाली जमीन होती है कितने वर्ग मीटर के बराबर होती है यह उत्राखंड में कुछ जमीन लेनी है और हमा पता करना है साथ यहां पर जमीन किस तरह से नापते हैं तो हमें नाली और मुठी के इसाब से नापते हैं यह और पता करना ह साथ आपका सही उतर होगा साति हमारा 200 वर्ग मीटर के बराबर होता है एक नाली कौन वर्षी फसल चक्र उत्रा खंड के वर्सा आश्रद छेटरू मैं लोग फिर यह और यह है तो दो सब्सक्र पर आखेघ के वर्षा आश्रद चेटरू में लोग फिर इसे है साति इसका सही खाधियान संग्र है ये तू परीक्त होता है बकार सब्द और बकार वस्तु उपड़ी गंगा नहर का उत्भव कहाँपे हुआ तो उपड़ी गंगा नहर बनके त्यार हुई हरीद्वार में सबसे पहली नहर है हमारी राज जी की आप कह सकते हो अगले जू की काल्व हरीद् बताना हुए जापान से हमारे उत्त्राखन से खरीतिता है क्या मनवा राजी में ब्यापक इस तर gegen einen term के राजी में पहला भूमी बंदोबस्त पहले से यहाँ पे हुए यानए सतन्ता जो पहला भूमी बंदोबस्त अपाना है सもう सोतन्ती हुआ उसरा शौठ को मिली उसके अगला सवाल सुन्दरी परसादन इत्र बनाने के उपयोग में आने वाला अफरिका मूलका गुलाब जैसा जो सुगंद युक्त वह कौन सा पहुदा है जिसकी खेटी राजी में की जा रही है तो सुगंद एक बाद प्रस्ट एक बाद दुबारा पढ़ते हैं आपके लिए सुन्दरी परसादन तथा इत्र बनाने के उपयोग में आने वाला अफरिका मूलका गुलाब जैसा जो सुगंद वह कौन सा पहुदा है जिसकी खेटी राजी में की जा रही है वह हमारा जिरेनियम राजी का सबसे पुरानी नहर कौन सी है अभी आमने आपको बताए राज गया हमारा 113 वह है इसका साहि उत्र है हमारा अक्टूबर 1993 क्योंकि आपको सित्मबर और अक्टूबर में ध्यान रखना है दो आप्सवर करेक्ट ऑथ एक ही जैसे है पर इसका बहरा करेक्टे उत्तर है वह है अक्टूबर 1993 दून इसकूल-देरादून की स्थापना कब पुरुषकार पर्तिवर्स परदान किया जाता है तो 11 लाख रूपे का मदर टरेशा करोना पुरुषकार पर्तिवर्स, राज्य सरकार, उत्राखर सरकार, देती है किस चेत्र में आपको देती है यह पता करना है इस राजी में निर्धनू, निरासिर्टू एवं दुर्वनू के जिवन में सुधार के लिए उतकरिष्ट योगदान किया है उनको राजी सरकार हर वर्स 11 लाख रुपे की प्रोसहन राशी देती है जिसका नाम है मदर ट्रेसा करुणा प्रोस्कार अगला सवाल रिसी केस में लक्षिमण जूलापूल का निर्मान कब गए तो रिसी केस हमारे टीरी गड़वाल में टीरी गड़वाल के देव परियाग में हमारा लक्षिमण जूलापूल तो आपको बताना है लक्षिमण जूलापूल का निर्मान कब हुआ था इन आप्सिन में से हमारा जो सही उत्तर है साथ यो लक्षिमन जूलापूल बना 1949 इस भी में उत्राखन का नवीन इतियास पुस्तक के लेकर कौन है तो नवीन इतियास के लेकर है हमारे यस्वन सिंग कठोजी साथ उत्राखन जीकी के लिए अच्छी पुस्तक है जन्गर्ण असना 2011 की अकॉर्डिग राज्य की 10 व्रिद्य दर्वर्स 2001 से 11 तक है कितने रहे यानी 2011 तक जो 10 सालों का अन Стष सालों का अंतर है सांत्यी सांत्यों जन्गर्ण व्रिद्धि में वह कितन We failed को सबसे कम दूरी पर है तो इन मेंसे आपको बताना है कैलास मानसरोवर की यातरा पर हम जाएं तो सबसे सबसे कम दूरी पर है अगला है पिथोरागड से 165 किलोमेटर दूरी पर रिष्थी तो वहो इस्तान जहां उनी वस्तों है साल पसमीना और पंकी दुसाले कालिन और जड़ी बूटी हमें मिलती है वो इस्तान आपको बताने है तो पिथोरागड से कुछ दूरी पर रिष्थ जो 165 दूरी पर किलोमेटर दूरी पर रिस्ते थे मुनस्यारी तैसिल में हमें मिलता है साथ यहां पर हमारे भोटिया जन्टा थी सौका जन्चा थी यह लोग भी निवास करते हैं गांदि जी ने सरी भगवत गीता पर अपनी परसिद भूणका अनासकती योग कहां पर लिखे थी जब गांदि जी हमारे उत्तराखन परवास में थे साथ यह तो कौसानी में रुके थे वह कौसानी को उन्हें बात का सुजले लेंड़ भी का था तो यही पर उन्होंने अना यह मेंसे उत्राखण में जो एक जोतर लिंग है वो हमारा केदारनात धाम उत्राखण के चारु धाम की लोकीशिन आपको बतानी है कौन सा ढम का पी इस्तित भाए बार बार आपको जोल में तरसी मैं धरनात में एक दानात है मंदिर मिलेगा साथ कोटा माई का मंदिर मिलेगा हमें रानी खेट में अगला सवाल उत्राकन सरकार ने कब से किसान प्रोत साहन जो पैंसन योजना की शुरुआत कब की यह आपको बताना है तो इसका सही उत्र हो गया साथ आपका पंद्र अगस्त दो जार चौद से राज सरकार ने किसान प्रोसाहन पैंसन योजना की सरवात कि सानुके लिए की एक सोट सट का अपका भी उसका सही उतर हो गया परसिद्य सूरी मंदिर कहा इस्तित है तो अलमोडा में इस्तिध है पास इस्ति दो नर नाराय्ण परवत है ये किसको पर्ति हैं साथ यो आप लोग अगवत होंगे बद्र का स्क्रम के पास बद्री आठ जो है साथ वो कि चंमूली हम कहते हैं साथ विष्णो भगवान को ऐसे आप लगा सकते अनुमान तो नर नारेन परवत जो स्रिंकला है जो बद्रिनाज के बीज साइडों में है अर्जुन वह विष्णो को समर्पित है नर नारेन का परवत आधि गुरु संग्राचारी ने बद्रिक आश्क्र में इस्तावित मोर्ती थी वो कब निकाली थी आपको बताना है और वो मोर्ती कहां से निकाली थी यह आपको बताना है इसमें से तो इसका सही उतर हो गया साथियों हमारा आधि गुरु संग्राचारी ने बद्रिक आश्र तो यहां पर राम मंदीर आपको बताना है तो रहगुनात मंदीर है मारा देव परियाग में यह वह देव परियाग आता है तो जले में आते हैं तो इस्वर पूजा की जागर पंध्रदी पर मुखत हा होती है तो इस्वर पूजा के लिए जागरपद्दी कहां पे होती है यह हमारा उत्तराखन में गड़वाल पैंटिंग्स पुस्तक के लिखा कौन है गड़वाल पैंटिंग्स पुस्तक लिखी साथ यह मुकंदिलाल जी ने आपको बता दा है मुलाराम के चितरकारी पर आधारित ही मुकंदिलाल ने यह पुस्तक लिखी और आपको बताता मोलाराम के चितरकारों को देज-विदेच में पैचान दी गई और मोलाराम के कि चितरक के कारण हम जानते हैं मुकंदिलाल की वजह эту क्यों आपनी पुस्तकि लिखी से ही और तभी इनको इनके बारे में पता भी चल वारा लिखी गई है कभी चित्रकार मोला राम चित्रसाला की किस सहली से पारंगत थे तो साथ चित्रकार मोला राम थे वो गड़वाली चित्र सहली से पारंगत थे गड़वाल छेत्र के लोग निर्तियु में कौन सा निर्तिय उस समय किया जाता है जब हाली में विवाहिता लड़की पर्थम बार मायका आती है जब गड़वाल छेतर में जब पहली बार एक लड़की को विवाहित किया जाता है वो पहली बार अपने विवाह करकर पहली बार मायका आती है तो वहां के लोग विवाहिता के पर्थम बार मायका आने के खुशी में एक निरती करते हैं वो है अपना थड़िया निरिते, option number D, तो साथ इसमें से कुछ मेले हमें दे रहे हैं, और वो मेले लगने वाले कि इस तल कहां पे लगते हैं, वो आपको बताना है कि मेले कहां पे लगते हैं, तो बगवाल मेला रक्षया बंदन के अश्र पर कहां पे लगता है, साथ देवी कट तो ऑस्ते आप लोग राजी में मनाय जाने वाला पर्व बगवाल या मुर्यो यह क्या है तो उत्रकंड में या कुमाओं छेत्र में कहें तो जाल बिनाई दमामा या मुरियो किस यंत्र का नाम है कुमाओं के वादी यंत्र है जाल बिनाई दमामा और मुरियो हरेला क्या है हरेला है साथ वेक जववार जो कुमाओं छेत्र में खासकर परचलीत में है नंदा राजात यात्रा में तीर्थ यात्रा से कांस्वा से होमकुंड की दूरी कितनी है तो ये दूरी है नंदा राजात यात्रा जो की जाती है कितने वर्सु के अंतराल के बाद यात्रा सुरू होती है निमन में से पर्थम रेल पाद का निर्मान किया गया है वो है तो रेल पाद का निर्मान जगवाल फिल्म किस बासा बर बनी है यात्रहर कि है किस जनपत में सबसे कम परतिसत शिक्षित है अई साक्सिरता अब सबसे कम किस जनपत की है 2011 के अनुसार राज्य का सबसे जादा जनसंक्या वाला जनपत की 2011 के दौरा निम्न मैं से किस जिले का जनसंक्या व्रिद्दर रिणात्मा कुण रहा 2011 से 11 के अकॉडिक वो जनपत बताना है जहां पे जनसंक्या व्रिद्दी बिल्कूल भी नहीं हुई हाला कि बड़ी तो नी घड़ जो गई वो जिला है अपना अल्मूडा जिला 2011 के अनुसा सरवादिक साक्षर्ता दरवाला जनपत है तो 2011 के अनुसा सरवादिक साक्षर्ता दरवाला जिला है अपना देरादून 2011 के जनकरना के अनुसार राजी में पूरुस और महिला साक्षर्ता का परतिसाथ कितना है तो 2011 के पूरुस और महिला जो साक्षरता है उत्राखन में 87.82% यहां पूरुस साक्षर है, 70% महिला यहां पर साक्षर है, option number A 2011 के पूरुस और महिलाओं की आस्त निकालका है, हम पूरी साक्षरता दर निकालें, तो 2011 के अकौर्डिंग वह कितनी बनी है, तो 78.82% है, साक्षरता यहां पर साक्षरता है, 2011 के अनुसा सर्वादी का लिंगा अनुपाद वाला जिला भी है, हमारा अल्मोडा, option number A लिंगा अनुपाद कैसे निकालते हैं, हजार पूरुस पर महिलाओं का आखड़ा निकाला जाता है 2011 के अनुसा सबसे कम लिंगा अनुपाद वाला है, तो सबसे ज़्यादा वाला हो गया अल्मोडा, सबसे कम वाला आपको बताना है, हरिद्वार, थारु लोग अधिकान सता निवास करते हैं, उदम शिंग नगर में, निमन मैसे किसे थारु सोक पर्व के रूप में मनाते ह दीपावली को निमन मैसे कौन देरादून में सबसे अधिक जन संक्या है, तो देरादून की बात करें या इस समुदाई में बात करें कि हमारे जो जन जातिया, उनमें सबसे जाद जन संक्या, किसके इसकी बात करें, तो जौन सारी जन जाति सबसे बड़ी और सबसे अधि के लोग देरादुन में चीन युद्ध के लोग भारत वो ग्र stellाइं के पहले मारी इस Ben judgment of दर्रों के दर्रे थे उनसे पैदल मार्ग से दर्रे वहां से यह क्या होगा लगबग समापशी हो गया तो चीन वेडबक्री पालक होते हैं यह लोग जब घास एक जगह से दूसरी जगह या सीत रितु में या ग्रिस्मी रितु में यह लोग अपनी जगह रितु परवास कर देते हैं हमारे से खुमरी नाम कि मेसाति है किसे खुमरी नाम्क को का है नाम के पहले है यहां माहसु निमने मैं से किस जन्चाथी के जन्चाथी के देवता यह महासू देवता है इस आधियों जान्शारी रोग हनओल निम्न मैंसे के जन्चाथी समझाए का मुठे तीरती इस्टाल है तो हनोल भी साथ हुआ है उम्हारा जान्शारी जन्चाथी का तीरती इस्टाल में रेल्वे का कौन सा अंतियम रेल इस्टेशन गडवाल और कुमाउं दोनुके लिए उत्राखंड का रेल्यो इस्टेशन का नाम बताने है जो गड़वाल और कुमाउं दोनुके लिए उपयोगी वह है रामनगर ओप्सन नुबर सी उत्राखंड में मोठर यात्रा योगी कंडी मार्ग का खुलना महत्तपूर्ण है क्योंकि यह यात्रा दूरी को काफी हथ तक क कर देती है तो कंडी मार्ग कहां से कहां तक यह आपको बताना है तो कंडी मार्ग है सात्यों हमारा इनौप्सन में से सही उत्तर आपका है रामनगर एवं हर्द्वार की मध्य है परस्तावित हिमालय हिमालियन राजमार्ग पर्योजना की किर्यानवित किया जा रहे तो पर में हमारे कुल राष्टी राजमार्ग आपको बताने है तो इसका सही उत्तर राष्टी राजमार्ग हमारे उत्राखन में कितने है चौद बद्रिनात मंदिर राश्टी राजमार्गेश है किस राश्टी राजमार्गे अंतरगत आता है अनेच 58 के अंतरगत नेशन आएवे 58 जो शारी में द्रहासु तक विद्धूत परिजना ले जाने लिए निर्मी सोल किलोमेटर लंबी भूमिका शुरंग इस्ठिध है तो धराशू तक जो भूमिका शुरंग है साथ निर्म में 16 किलो मेटर लंबी भूचरंग है किस नदी पर है यह आपको बता नहीं जो यह सुरंग बनी है किस नदी पर बनी है तो दोस्ता रहा बात का उत्तर है भागरेती नदी पर भारत और किस अन्य देश के साथ महाकाली नदी की संदी है यह उत्तर है किया जा रहे हैं तो माइक्रोसोफ कॉपरेशन लिम्टेट के सरयोग से देश की पहली लिमिटेट के सरयोग से देश में पहली सबसे बड़ा कारखना कारखना है लालकोव में उत्रकन राजी के सिर्जन के समय ग्यारवे वित्ता आयोग ने इसे निम्नांकित राजी का दर्जा दिया है राजी में उत्ता थी ने इसे राजी कारघ्वी इसे विशेसर्ग का राजी का दर्जा दिया था एक दो saja का अब कर्यक्त्र और राजी में की सिल्क पारक करें εegen지만 चल्प ड्राव की जा रिएक देरा दून में यहाई राजी के इस और कर के मिलें घिकषे आम्ट किना हमारे राज़ी के सिल्फ उतपाट मिलते हैं आ बर दीन द्यायल उपध्याइक के नाम से यहां पड़ा सेवा 108 सुरूं गई कब की गई 2008 बंदे वात्रम योजना का सम्ण्द किस से नाम से कौन योजना जाने जालों जाते यह सम्दित है किस जेले में इस्तित तो कडवा आश्रम आपको बताना है किस ज़ले में इस्तित है कि संबधिध है कि कढवा अश्रम है दुश्य रिपा Dare न हमारे भारत पड़ा नाम बरत विखिन से मालिण और कर माड़ी नैटिकेटर पर और कढ़ा आश्रम अग techniques देश का परतम किस्व विश्व विद्याले 1960 में इस्तावित किया गया और कहां पर किया गया तो गोबिंद्व बल्लब पंत युनिवस्टी जो शुरूगी गई साथ में केंद्र विश्व विद्याले का दर्जा मिला है तो साथ यह आई होप आपको समझ अच्छे लगे होंगे प्रस्ण फिर मिलूंगा में उत्राखट के अमस्ग्यूज के साथ आपके समुख तो बने रहे हमारे वीडियो में आप लोग को हमारे फिचले पार देखने हैं त लोग हमारे पुराने पांट से हो सकते हैं तो मिलता हूं साति के इन आनंद मेरा उत्राखंट के शाम्मानिघ्ञान के ंप्रेक्टिसे मैं हिंदी ब्याकनीके के प्रेक्टिसेट जएच के साथ Anytime